तो अपने दुपट्टा उलाया कि नहीं हमारी लड़की बहुत सीधी है हमारी लड़की बहुत अच्ची है वो तो दुपट्टा नहीं उटारती है और यह नहीं करती है मेरा नम जुलेख हजाफरी बहडी की रहने वाली हूं एक लड़के से मेरा फियर था प्रतीक जाट नामाज का वो बहडी मुंडिया घाडगाओं का रहने वाला है उसने मेरे साथ धोका किया मेरे साथ सब कुछ किया पांस साल से रह रहा है और अब शादी करने के लिए मना क साथ कर लेंगे और मुझे गर भेज़ दिया अब मैंने जब शादी के लिए बोला हुनों और उसका रिस्ता कहीं और कर दिया बीस तारिक कोष की साधी तया कर दी अब मैं बोल रही है तो बो मुझे चुपचाप केस ले लो armada R trumpa उसका छृठी है मामा भिजेंदर संग ये लोग कि अगर मिल वोगी होगा नहीं तो मुकदमा ही लड़की मुझे डैली रखा रुद्धरपूर और बरेली लेकर आए साथ मेरे खानों ने उस अपने फूपा जी कि यहां रुद्धरपूर अमिट सिंग नाम है उनका वो एमार है कंपनी में मुझे मेरी फैमली से भी और लड़के वालों से भी खत्रा है सर ने करवाई का मुकदमा कि किया है एफ आई यार के लिए मैंने बोला है आज एफ आई यार होगी मैंने काफी दिन से टाइम दिया हुआ था शायद वो मान जाए पर वो लोग नहीं मौना है और जान समाने की धंकी दे रहे हैं लड़के वाले से भी खत्रा है मैं हम कोचिं बेटिया है उन तक ये पैगाम पहुछाने की कोशिश की हमारी बेटियां समझने के लिए तयार नहीं है आई दिन जwegen इस तरीके के वाकिया आते हैं तो इन वाकियात को देख कर के हमारा दिल शलनी होता हमें अफसोस होता क्या करें आखिर हमारी वो लड़कियां वो बेहि बेटियां के जिनको अलाहने कितनी इज़त दी एमान की दोलत से उनको नवाजा वो माबाप जिनोंने कितने प्यार से लाट से इनको पाला लेकिन ये उन पर भरोसा नहीं करती हैं माबाप पर भरोसा नहीं करती हैं और एक गैर पर और वो भी गैर मुस्लिम पर भरोसा करके अपने निकल जाती है पांच साल से फेर चल रहा था आट दस दिन से बिलकुल अपने साथ में शादी के तरहां उसको रखे हुए था शादी के बाद में जैसे मिया वीबी रहते हैं और सब कुछ उसके साथ में किया यूं कहिए कि हड्ली चूसकर केविन को छो है छोड़ दि कि ये बे इमान जो भी इमान वाले नहीं लायतवार हैं मगर नहीं आती है ये बास समझ में अब बताईए इदर इनको अपने माबाप से जिनों ने पाला हो उन से भी एक खत्र हो रहा कैसी मतलब आफ़ते टूटती हैं हरो पर जब आती हैं ये क्यों होता है आखिर उसकी कि इनसे जब पूछा गया कि ये तुम्हारे स्टेश में कब से आया तो जब जवाब दिया कि कोजिंग सेंटर में हम साथ में पढ़ते थे सुदर जाईए आप समल जाईए आप कि ये जो मामलात आते हैं यकीनन उसी के हैं कि हमने जो अपनी वेहन वेटीयों को आवारा कर दिया किसी के साथ भी भेज देते हैं हम ये देखते ही नहीं कि वहाँ पर लड़के लड़कियां आपस में मिल सकते हैं अगर एक साथ वो भी पढ़ रहे होते हैं तो अपने एक दुपच्टा उडाया कि नहीं हमारी लड़की बहुत सीधी है हमारी लड़की बहुत अच् काशने में खांदान में कोई इज़त नहीं रही इज़त उचल चुकी तारतार हो चुकी है और साथ साथ उदर जिसके साथ इसका फेर था इसने जब उनके खिलाफ मुकर्णा किया तो फरेशान वो भी है इसलिए मैं तो यही कहूंगा कि यह गुदारिश भी करूंगा कि चाना ही नहीं जाए बलके उसमें यह शर्ते लगा दिजाए जब तक के लड़की वाले के माबाप बाई बहन और अजीज वाकारिब और इसी तरीके से लड़के वाले के अजीज बतक नहीं आ जाएं वो इसमें शामिल ना हो निका निका ना हो यह अगर कानून बन जाए तो ये इस तरहा के जो मामलात बन रही हैं मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा हो जाएगा इसलिए ये सब कुछ होता कि हालात ये होते हैं कि लड़के वालों को पता नहीं होता लड़के वालों को पता नहीं होता और इज़ते तारतार हो चुकी होती है इसलिए समभल जाएं सुधर जाएं कितने वाकियात आए दिन आते रहते हैं लेकिन हमारी बेहन बेटीयां समझने के लिए तैयार नहीं है आपको अलाहन एमान की दूलत से नवाजा कद्र कर लीजिए इस इमान की दूलत की मैंने एक मरताब और भी कहा इनसान के नजदीक चार चीज़े बड़ी एहम होती है माल जान आबरू यानि इज़त और इमान बुदर्गोन बयान फरमाया कि अगर इनसान की जान पर आए तो वो जो माल महबूब है तो उस माल को भी खर्च करें और अपने उस जान को बचाए और जब नोबत आ जा इस तरह की कि इज़त पर आपड़े तो अब ना जान देखनी है ना माल देखना है दोनों को कुर्बान करके अपनी इज़त को बचाना है और वो दुर्गोन ने फरमाया और अगर मामला ये हो कि इमान पर आ जाए तो उस वक्त में फिर जान, माल, इज़त ये सब कुछ दाव पर लगा कर अपने इमान की हिफाज़त करना चाहिए और जब तुम अगर इन तीनों चीज़ों को दाव पर लगा कर अपने इमान को बचाने में कामियाब हो जाओ तो ये समझना कि ये बड़ा सस्ता सोदा था जो हमने इमान जैसी खीमती चीज़ को बचा लिया महफूस कर लिया मगर कहा है इसकी खीमत याद रखें कि अल्ला तबारक वताला हर चीज़ को माफ फरमा देगा लेकिन शिर्क और कुफर को माफ नहीं फरमाएगा जो जहन्नम में हमेशा हमें जुकने का हुक्म होगा वो सिर्फ सिर्फ और कुफर वालों को ही होगा और बाकी अगर गुनागार भी कोई होगा तो अल्ला तबारक वताला बड़ा रहीम है वो बख्ष देगा वो जो अधिसों में आता राई के दाने बराबर भी अगर उसके दिल में एमान होगा तो उसको जहन्नम से निकाल कर जन्नत में डाल दिया जाएगा वो उन्हीं के लिए है के खात्मा के ईमान पर हो मंगर ये इश्क में आकर के नहीं माबात के अपने उन अ कुरवानियों की परवाणा उनके लाड़ प्यार की परवा सब कोब्स्ट को तारतार करके ये सब कुछ करने के बाद में अपने भी परेशान दोनों खांदानों को परेशान शहर परेशान, मुलक परेशान इसलिए मैं कहूंगा इसलिए कोई कानून बन जाए, बना दीजिए कोई कानून इस तरह का, कि दोनों पक्स बैट करके ही निकाह करें, तो निकाह माना जाए, वरना वो निकाह ही ना माना जाए